Hello everyone, welcome to H V S studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में एग्जाम एनालिसिस करेंगे आपके S S C G D exam जो चल रहा है दो हज़ार तेईस का। तो ग्यारह जनवरी को जो आपकी पहली शिफ्ट हुई है उसमें जो भी क्वेश्चंस आज पूछे गए हैं उन सभी को कवर करने की कोशिश की गई है। जितने भी क्वेश्चंस हमको मिल पाए हैं आज की पहली शिफ्ट से रिलेटेड वो सभी आज आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराए जाएंगे। हंड्रेड परसेंट रियल क्वेश्चंस होंगे, जो स्टूडेंट्स के द्वारा कंफर्म किए गए क्वेश्चंस हैं उन्हीं क्वेश्चंस को आपको प्रोवाइड कराया गया है। इनके अलावा जिनका भी एग्जाम था अगर उनको क्वेश्चंस ध्यान हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप कर दें, जिससे बाकी स्टूडेंट्स की मदद हो सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो आपसे आज का पहला क्वेश्चन पूछा गया है, FIFA World Cup दो हज़ार बाईस was organised in which country. तो फीफा विश्व कप दो हज़ार बाईस का आयोजन किस देश में किया गया था? ये क्वेश्चन आज की शिफ्ट में आपसे पूछा गया है। काफ़ी बड़ा एक टूर्नामेंट हुआ था दो हज़ार बाईस का, अभी एंड में ही कंप्लीट हुआ है ये। तो इसका आंसर बेसिक क्वेश्चन रहता है एग्जाम में, काफ़ी लंबे टाइम से चलता आ रहा है। तो आपका आंसर था इस क्वेश्चन का कतर। कतर जो कंट्री है उन्होंने ऑर्गेनाइज किया है फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस का। किसके द्वारा जीता गया? तो अर्जेंटीना ने इस टूर्नामेंट को जीता है और इसमें रनर अप टीम रही थी आपकी फ्रांस। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये ऑर्गेनाइज हुआ था कतर में और ये जीता गया है अर्जेंटीना के द्वारा। अगर बात करी जाए कि जो ये टूर्नामेंट्स हैं इनसे रिलेटेड अगर हम बात करें स्पोर्ट इवेंट्स की, तो अगर कुछ स्पोर्ट इवेंट्स की बात करी जाए तो समर ओलंपिक गेम्स होंगे आपके दो हज़ार चौबीस में, वो आपके पेरिस फ्रांस में होंगे। विंटर ओलंपिक गेम्स दो हज़ार छब्बीस में होंगे इटली के अंदर। फीफा वर्ल्ड कप जो हुआ है आपका दो हज़ार बाईस का कतर में हुआ है, जो हमारा क्वेश्चन था। फिर आपका आई सी सी क्रिकेट वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस में होगा, इंडिया में ऑर्गेनाइज होगा ये। फिर आप उसके बाद जो अगला होगा दो हज़ार सत्ताईस का, वो साउथ अफ्रीका में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। फिर आता है आपका वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस का हो चुका है, ये न्यूजीलैंड में आपका ऑर्गेनाइज किया गया था। फिर I C C T twenty cricket world cup भी हुआ है आपका दो हज़ार बाईस में, वो ऑस्ट्रेलिया में ऑर्गेनाइज हुआ था। फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप होगा आपका दो हज़ार तेईस में, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड मिलकर इसको ऑर्गेनाइज करेंगे। जो फीफा वर्ल्ड कप होगा दो हज़ार छब्बीस में, वो आपका यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा, ये तीनों कंट्रीज मिलकर आपका ऑर्गेनाइज करेंगी और ये एग्जाम के लिए क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Gandhi Irwin pact was signed in which year. तो गांधी इरविन समझौता पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए गए थे? तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस। तो जो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी उसमें जो गांधी जी थे और जो इरविन थे, इन दोनों के बीच में एक समझौता हुआ था जिसको हम गांधी इरविन पैक्ट के नाम से जानते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे जो बात करी गई है मूवमेंट से रिलेटेड करी गई है, तो गांधी इरविन जैसे गांधी से रिलेटेड जो बात हो गई कुछ इंपॉर्टेंट, उनको बात करेंगे। आपको पहले सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि नाइनटीन फिफ्टीन में गांधी जी जो थे वो भारत वापस आए थे साउथ अफ्रीका से, इसलिए हम हर साल नाइन जनवरी को क्या ऑब्जर्व करते हैं, एन आर आई डे।
फिर अगर बात करी जाए चंपारण जो मूवमेंट था आपका नाइनटीन सेवनटीन में हुआ था, जिसको महात्मा गांधी ने स्टार्ट किया था और ये इनका पहला जो मेन मूवमेंट था वो रहेगा। फिर आपका नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट आपका नाइनटीन ट्वेंटी में आया था, महात्मा गांधी ने ही इसको लॉन्च किया था। फिर एक आपका स्वदेशी मूवमेंट लॉन्च किया गया था उन्नीस सौ पाँच में। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट नाइनटीन थर्टी में आया था, गांधी जी ने ही इसको लॉन्च किया था। ककोरी ट्रेन एक्शन हुआ था आपका नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में। Home rule league, home rule movement दो लाए गए थे ये नाइनटीन सिक्सटीन में, एक तो बाल गंगाधर तिलक लाए थे और एक एनी बेसेंट लाई थी। दोनों का ईयर एक ही रहेगा नाइनटीन सिक्सटीन ही, पर अलग अलग थे दोनों के, याद रखना है। फिर आपका क्विट इंडिया मूवमेंट आता है नाइनटीन फोर्टी टू में, महात्मा गांधी ने जिसको लॉन्च किया था। फिर आपका भूदान मूवमेंट नाइनटीन फिफ्टी वन में आया था, विनोबा भावे ने इसको किया था। आपकी तीन मूवमेंट, तीन चीजें मोस्ट इंपॉर्टेंट रहती हैं जो कि रहेंगी आपकी रॉलेट एक्ट रहेगा, जलियांवाला बाग मैस्कर जो हुआ था और खिलाफत मूवमेंट, ये तीनों ही आपके नाइनटीन नाइनटीन में आए थे, नाइनटीन नाइनटीन से रिलेटेड हो जाते हैं। फिर जो हमारा क्वेश्चन आपसे पूछा गया गांधी इरविन पैक्ट कब साइन हुआ था, तो नाइनटीन थर्टी वन में इसको साइन किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि स्टैटिक जीके की एक टॉपिक वाइज ई बुक हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके एग्जाम्स के लिए, क्योंकि इसमें उन्नीस से ज़्यादा टॉपिक्स हमने कवर करे हैं, जिसमें स्टैटिक के टॉपिक्स भी हैं और साथ ही साथ करंट अफेयर के टॉपिक्स भी हैं। ये सिर्फ आपको सेवेंटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। अभी हाल ही में काफ़ी सारे एग्जाम्स हैं जो आपके आने वाले हैं, तो जैसे आपका सी एच एस एल का एग्जाम आने वाला है, जी डी का एग्जाम चल रहा है, बाकी और एग्जाम्स आने वाले हैं। अगर आपका कोई भी एग्जाम है उसमें जी एस जी के का पोर्शन आता है तो ये आपके लिए गेम चेंजर ई बुक रहेगी। आप यकीन मानिए ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि इसमें जो आपके क्वेश्चंस हैं वो बिल्कुल टॉपिक वाइज हर एक टॉपिक को डिटेल में कवर करते हुए हम चले हैं। तो अगर आप इस ई बुक की बात करी जाए, ये ई बुक आपको अवेलेबल कराई गई है बाइलिंगुअल लैंग्वेज में, मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। और अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया गया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके डायरेक्टली इस ई बुक को बाय कर सकते हैं। अगर आपको पेमेंट करने के बाद कुछ भी फाइल डाउनलोड करने में इशू आता है तो नीचे हमारी जीमेल I D है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है thiamine is the scientific name of which vitamin. तो थाइमीन किस विटामिन का वैज्ञानिक नाम है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था vitamin B one. Vitamin B one का साइंटिफिक नेम होता है आपका थाइमीन। यहाँ पे जो बात करी गई है वो हमारी विटामिन्स की बात करी गई है, तो विटामिन्स को कवर करेंगे। पहले आपसे पूछा जाता है कि वाटर सॉल्युबल विटामिन्स कौन कौन से होते हैं, तो विटामिन बी और विटामिन सी ये आपके वाटर सॉल्युबल विटामिन हैं। विटामिन फैट सॉल्युबल विटामिन कौन कौन से होते हैं, तो विटामिन कीड़ा, कीड़ा आपको याद रखना है, vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए। कीड़ा जो विटामिन होते हैं ये आपके फैट सॉल्युबल विटामिन होते हैं। विटामिन ए का साइंटिफिक नेम क्या होता है, तो वो रेटिनॉल होता है और इसकी कमी की वजह से नाइट ब्लाइंडनेस की बीमारी होती है। विटामिन बी वन का साइंटिफिक नेम थाइमीन होता है, जो हमारा क्वेश्चन था, और इसकी कमी की वजह से बेरी बेरी डिसीज आपकी होती है।
जो ये टॉपिक्स हैं, जैसे विटामिन का ये टॉपिक हो गया, इसी तरीके से हर क्वेश्चन का एक सेपरेट टॉपिक होता है, तो उस टॉपिक की आपको सेपरेट वीडियो हमारे चैनल पे मिल जाएगी। आप चैनल पे जाके सेपरेट वीडियोस प्लेलिस्ट रहेगी ऑल स्टैटिक जी के टॉपिक के नाम से, उसको भी देख सकते हैं। फिर आपका विटामिन बी टू जो होता है, इसका साइंटिफिक नेम होता है राइबोफ्लेविन, और ये जो होता है इसकी कमी की वजह से जो ग्रोथ होती है और बैड स्किन की बीमारी हमें होती है। फिर आपका विटामिन बी ट्वेल्व आता है। बी ट्वेल्व का साइंटिफिक नेम होता है आपका साइनोकोबालिन, जिसकी कमी की वजह से अनीमिया बीमारी होती है। विटामिन सी का साइंटिफिक नेम एस्कॉर्बिक एसिड होता है, जिसकी कमी की वजह से स्कर्वी बीमारी होती है। विटामिन डी का साइंटिफिक नेम कैल्सिफेरॉल होता है, जिसकी कमी की वजह से रिकेट्स की बीमारी होती है। और जो विटामिन के होता है, इसका साइंटिफिक नेम आपका फाइलोक्विनोन होता है, जिसकी कमी की वजह से जो ब्लीडिंग होती है, इंजरी जो होती है, उसमें बीमारी, ये जो परेशानी होती है। तो ये कुछ विटामिन्स थे जिनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में लगातार पूछे जाते हैं, तो इसलिए इसको डाला गया है। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें। अगला क्वेश्चन देखते हैं। फिर आपसे अगला क्वेश्चन पूछा गया, Gujarati new year is known by which name. तो गुजरात नववर्ष को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर था आपका बेस्टू वरस। बेस्टू वरस के नाम से गुजराती जो न्यू ईयर होता है उसको भी जाना जाता है। आपसे स्टूडेंट्स के द्वारा कल की शिफ्ट में कंफर्म किया गया था कि काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके एस आई यूनिट से रिलेटेड पूछे गए हैं, इसलिए यहाँ पे एस आई यूनिट को हम कवर करेंगे, बाकी सेपरेट वीडियो भी आप देख सकते हैं। तो इलेक्ट्रिक करंट का एस आई यूनिट होती है एम्पियर, ल्यूमिनस इंटेंसिटी की होती है कैंडेला, फ्रीक्वेंसी की होती है हर्ट्ज, इलेक्ट्रिक चार्ज की होती है कूलम, कैपेसिटेंस की अगर आपसे पूछी जाए तो फैराड होती है, इंडक्टेंस की होती है हेनरी, इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस की होती है साइमन। अगर आपसे इंपिडेंस, रिएक्टेंस की पूछी जाए या फिर रेजिस्टेंस की पूछी जाए, तीनों की क्या होती है ओम। मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी और मैग्नेटिक फ्लक्स दोनों की अलग होती है। मैग्नेटिक फ्लक्स की वेबर होती है और डेंसिटी की अगर आपसे पूछी जाए तो टेस्ला होती है। पावर या फिर रेडिएट फ्लक्स की पूछी जाए तो वॉट हो जाएगी। रेडियो एक्टिविटी की होती है बेक्यूरेल, और एंगल की अगर आपसे पूछी जाए तो वो रेडियन आपकी हो जाती है। ये सभी एस आई यूनिट्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम्स में बन रही हैं, इसलिए डाला गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the chemical formula of calcium carbonate? Calcium carbonate का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था C A C O three. C A C O three जो होता है ये केमिकल फॉर्मूला होता है आपका कैल्शियम कार्बोनेट का। यहाँ पे जो बात करी गई है कैल्शियम फॉर्मूला और कैल्शियम नेम की करी गई है, तो इसको एक बार कवर कर लेते हैं। तो बेकिंग सोडा का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? तो हमारा आंसर है N A S C O three, जिसको कि हम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के नाम से भी जानते हैं। ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला होता है C A O C L two, जिसको कि हम कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी बोलते हैं। ब्लू विट्रॉल का होता है C U S O four, जिसको कॉपर सल्फेट के नाम से भी जाना जाता है। अगर क्लोरोफॉर्म की बात करी जाए C H C L three इसका फॉर्मूला होता है, जिसको हम ट्राइक्लोरोमिथेन भी बोलते हैं। ड्राई आइस का होता है सी ओ टू, जिसको हम सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड भी बोलते हैं। अगर एप्सम सॉल्ट की बात करी जाए तो M G S O four dot seven H two इसका फॉर्मूला है और इसको मैग्नीशियम सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट के नाम से भी जाना जाता है। अगर जिप्सम की बात करी जाए तो C A S O four dot two H two O इसका फॉर्मूला है, जिसको हम कैल्शियम सल्फेट डाइहाइड्रेट भी बोलते हैं।
अगर यहीं आपसे प्लास्टर ऑफ पेरिस का पूछ लिया जाए तो हम जिप्सम को हीट करके प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाते हैं, तो C A S O four dot half H two O जो होता है वो आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस का हो जाता है। लाफिंग गैस का होता है एन टू ओ, जिसको हम नाइट्रस ऑक्साइड भी बोलते हैं। लाइम स्टोन चौक का पूछा जाए C A C O three होता है, जिसका हम, हमारा क्वेश्चन पूछा गया कैल्शियम कार्बोनेट के नाम से भी इसको जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Five year plan was started in which year? पंचवर्षीय योजना किस वर्ष शुरू हुई थी? तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था nineteen fifty one. Nineteen fifty one में पहली बार फर्स्ट फाइव ईयर प्लान जो था वो आपका लाया गया था। हरद डोमार मॉडल जो था उस पर बेस्ड था, ये भी आपसे पूछा जाता है एग्जाम में। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर था nineteen fifty one. Which is the last article of the Indian constitution? तो भारतीय संविधान का अंतिम अनुच्छेद कौन सा है? इसमें आपसे नंबर दिए गए थे ऑप्शन में, तो उसमें आपका तीन सौ पचानवे करेक्ट आंसर था। कल भी इस क्वेश्चन को हमने कवर किया था और आज की शिफ्ट में भी आपका यही सेम क्वेश्चन पूछा गया है। आर्टिकल्स की कुछ बात करेंगे, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दो आर्टिकल्स होते हैं इक्कीस और बीस, जो आपके इमरजेंसी के टाइम पे भी सस्पेंड नहीं होते। तो उसमें एक आता है protection of life and personal liberty, जो कि है आर्टिकल इक्कीस। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत आता है आर्टिकल चालीस में। यूनिफॉर्म सिविल कोड है आर्टिकल चौवालीस में। Promotion of international peace and security रहेगा आर्टिकल इक्यावन में बताया गया है। इंपीचमेंट का जो प्रोसेस है प्रेसिडेंट का वो इकसठ में आता है। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया आते हैं छिहत्तर में। जॉइंट सिटिंग जो होती है अपर हाउस और लोअर हाउस की, दोनों हाउसेस की, वो एक सौ आठ में आती है। डेफिनेशन आती है मनी बिल की एक सौ दस में। एस्टेब्लिशमेंट और कॉन्स्टिट्यूशन जो है सुप्रीम कोर्ट का वो इक्कीस एक सौ चौवालीस में आता है। Supreme Court to be a court of record article एक सौ उनतीस में आता है। Comptroller and auditor general of India article एक सौ अड़तालीस में आपके आते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the removal of president from the his office called? तो राष्ट्रपति को उनके पद से हटा हटाने को क्या कहा जाता है? तो इसको बोला जाता है इंपीचमेंट, महाभियोग के नाम से भी इसको जाना जाता है। इंपीचमेंट प्रोसेस आप सबको पता ही है, आर्टिकल इकसठ में बताया गया है प्रेसिडेंट का। अगर कुछ भी हमारे जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड कुछ गलत चीज़ें प्रेसिडेंट के द्वारा की जाती है तो उसी कारण में प्रेसिडेंट जो होते हैं उनको हटाया जा सकता है। प्रेसिडेंट के भी आर्टिकल्स होते हैं, तो प्रेसिडेंट के आर्टिकल्स आर्टिकल बावन से आर्टिकल बासठ तक आते हैं, जिसमें फर्स्ट जो आर्टिकल है बावन उसमें बताया गया है कि प्रेसिडेंट होने चाहिए। तिरेपन में बताया गया है एग्जीक्यूटिव पावर जो होती है यूनियन के वो प्रेसिडेंट के पास होती हैं। चौवन में इलेक्शन होता है प्रेसिडेंट का। आर्टिकल छप्पन में टर्म जो है ऑफिस का वो बताया गया है। आर्टिकल साठ में ओथ और अफर्मेशन प्रेसिडेंट की बताई गई है। आर्टिकल इकसठ जो इंपीचमेंट होता है, जो हमारा क्वेश्चन पूछा गया। आर्टिकल बहत्तर में जो पावर है प्रेसिडेंट के पास पार्डन ग्रांट करने की, सस्पेंड करने की, रेमिट करने की, कम्यूट करने की, कुछ सर्टेन केसेस में वो बताया गया है।
अगले क्वेश्चन है हमारा, who is the present governor of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh राज्य के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो वो है आपके राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर प्रेजेंट टाइम में आपके गवर्नर हैं हिमाचल प्रदेश स्टेट के। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। यहाँ पे न्यू अपॉइंटमेंट की बात करी गई तो कुछ न्यू अपॉइंटमेंट्स को कवर करेंगे। मेघालय के गवर्नर हैं प्रेजेंट टाइम में B D Mishra. Director general चुने गए हैं सी आर पी एफ के Sujay Lal Thaosen. Whole time member चुना गया है सेबी का Securities Exchange Board of India का अनंत नारायण गोपाल कृष्णन को। पी एम चुने गए हैं यू के के यूनाइटेड किंगडम के ऋषि सुनक। चेयरमैन रहेंगे आई सी सी के ग्रेग बार्कले। पचासवें चीफ जस्टिस चुना गया है इंडिया का डी वाई चंद्रचूड़ को। और एफ I H के प्रेसिडेंट रहेंगे तायब इकराम। प्रेसिडेंट रहेंगे फिक्की के सुब्रकांत पांडा। रेवेन्यू सेक्रेटरी चुना गया है संजय मल्होत्रा को। कांग्रेस के प्रेसिडेंट हैं Mallikarjun Kharge. Comptroller General of Accounts Bharti Das को चुना गया है। चेयरमैन गेल का चुना गया है संदीप कुमार गुप्ता को। डायरेक्टर जनरल चुना गया है I T B P का अनीश दयाल सिंह को। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो एग्जाम में आपके बन रहे हैं उनको प्रोवाइड करने की कोशिश की जा रही है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करनी है। हमारी ई बुक्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके ई बुक्स को बाय कर सकते हैं। धन्यवाद।